असलालेकुम और सब कैसे हैं मैं आपको ना एक ही आई इस पर मेकप करके दिखा रही है क्योंकि कैमरा जो है इस तरह ही होता है मुझे महविश ने एक बार एडवाइज किया था कि मैंने कोशिश करीए केमरे को सैट किया तो आपको आपको अच्छे से दिखे कार लाइगे इसको मैं बेस लगा रहे हूं बेस में कंसीलर से लगा रहे हूं औराफ बना सकते हो चготов यशला सप्परशेज में वाइध भी बना सकते हो तो मैं मैं इस आप 17 से तwach को अगारी और आर्श खर banc बना है द्यश्क्वेस भी नहीं लगाया य। मैंने बेस बनाई और डाइरेक्ट अप्लिकेशन चुरू किया और इसमें क्या होता है हम लोग अगर डाक आइज बनाते हैं तो आपको पिग में आपको कंसीलर ये करेक्टर लगाने की ज़रूरत नहीं होती है आप डाइरेक्ट बेस बनाके भी कर सकते हो और वह रहता भी है लाई पॉपल लगा ने मैंने नीचे हलका सा एकी साथ में ब्लैंड कर दिया और निए पॉपल को थोड़ा और लगाया ताकि ज़्यादा दिखे और मैंने ज़्यादा देर मुझे कलर नहीं रखना है तो फिर आप उसको ना डबल मतब दो दो बार आपको लगाना चाहिए ज सब्सक्राइब के इस चोड़ा साँ वीडियो हलका सा फास्ट किया है क्या वीडियो अगर तो फिर आपको बहुत थाइम लगजाएगा इसके लिए थोड़ा किवैं है कि अभी मैं उसको ब्लेंड करें जो उपर के इजे सेना उनको ब्लैंड कर रहे तो ब्लेंड करने के लिए मैंने हल्का सा लाइट कलर से पिंक लाइट लिया है एक दम हल्का लाइट पिंक कलर का लेके और उसको हल्का सा ब्लेंडिंग सारे एक साथ ब्लेंड करें और फिर से मैं उनको अपलाई करें जहां जहां मैंने पिंक लिया जहां मैंने औरेंज लिय फिर से से मुकल दढ़ा रहे हैं खाली ब्रश को जरा सा हाथ से क्लीन कर रहे हूं और पूरे ब्रश को टीशू से नहीं घर हो इसे करके मैं पूरा लगा है अभी मैंने इसकी आईस को उपर क्यूं किया ताकि मुझे ना उसकी गाइड लाइन मिल जाए आप कंचेलर कंचेलर आइस पर लेचेलक, पर जास दिखा ने हैं तो आप भी घड़ी लें तो जितना ऐसे करोगे तो अच्छा अच्छा है अभी आइस को मैं कैसे कर रही बड़ी आइस कर रही मतलब इनर कॉर्णर के बाहर जा रही हुँ थोड़ी हैवी आइस होती ना उस तरह से लेकिन गिलीटर ज्यादा नहीं डाला शाइनिंग जादा नहीं किया है कर दो कंसीलर से बताया और मुझे वस्तिकाना होता है तो मैं कोई इस बहुत अच्छी बन जाती लेकिन मैंने जैसे उपर कलर लिए हैं इधर भी वैसे कलर ले रही हुँ अभी जैसे मैंने फ्रंट में यलो किया है और उसके भी पहले इनर कॉर्णर में हलका सा ना पर्ल का तो मैं आगे तक पूरा इसको ले के जो और लास्ट में पॉपला किया है यालो की चोड़ा है तो मैं पॉपल कल्द लगा रही हूं और उसमें एक पॉइंट बनाया मैंने और एक लाइन छोड़ी हुई है मैंने हलकी सी तो वह लाइन को छोड़ते हुए हमको हमारी जो उसमें हमको वाइट लगाना है इसलिए हम लाइन पहले चुड़ेंगे और खाली ब्रश लिया जिस अब करके एकुली है ऊवकली तो तो उसको मैं ब्लेंड कर रही हूं तो अभी उनकों सब्सक्राण जियान प्लक डिया फिर्सें definitely तो नहीं दिखता है थोड़ी देर के लिए पैनिटेट होता है तो हमको फिर से पिगमेंट लगाना चाहिए थाके और अच्छे से नजर आए अभी यह वाइट लाइनर है उससे मैं लगा रही है जो मैंने लाइन बीच में थोड़ा चाहिए उसके लिए प्रॉड करते हैं अगर किसी को आप मेक अप कर दो तो उस पर द्यान लखें लेकिन कि वीडियों पर गई मैंने भी ध्यान ने थ्यान गया आपको देखो नजर आ रहा है मैंने सिर्फ लाइन पर वाइट लिए लगाया है अब दोनों पीच में गैप और लाइन और उपर दोनों कलर कितने अच्छे से नजर आ कि और हलका सा मैंने शीमर को हाथ से लिया था बाद में अब एक लाइनर को ब्लैक क्या कि यह रिख़ार करेंग कि अब लगा सोब निए फरक्वाइब सब्सक्रोण कर वाद मोपर हैं तो ह्तोधिन बना गला कि कि अबícia अउसरnoc पहले आगे लो हलका सा एक लाइन की आगे किचो और फिर बाद में लाइनर को आई लेशिस के ऊपर और नीचे की तरफ लगाओ तो अलका सा पॉइंट आता हो राख उससे लंबी दिखती है लाइनर थोड़ा बड़ा भी कर रहे हूं तो क्योंकि आइस बड़ी है न तो प्रश में लिया चोटा वाला जो ब्रश होता है जिसे हम लोग रीज वगएरा बनाते है उससे मैंने पहले उसको किया अभी यह जो मैं आख के अंदर काजल लगा रही हूं यह आइवरी कलर है स्टिक है और उनका आइवरी उससे में लगा रहे हूं तो यह वाइट अपके समय तो आप फिर उससे कोई भी सुप्रा वगएरा कलर से मत लगाना स्टिक से लगाना ताकि थीक बेस होता है और मैं भी लाइनर ही लगा रही हूं जो हमारा वो यह लाइनर है ना लिक्विट लाइनर को ही लगा रही हूं उसको हलका सा मर्ज कर रही हूं और मर्ज कर रही तो इसके वह जो आइज है ना बहुत अच्छी दिख रहे थी और आइब्रोस में हमेशा याद रहो किना हलका ही आइब्रों करो बहुत डाक मत करो डाक करना तो इसको बार वर उठाना पड़ा था मौडल को हमारी तो वह सो जा रही थी वार वार अब यह मस्कारा लगा हुए ताकर मैं लेशेज अच्छ से मैं लगा है उसमें अब हलाईनर पूरा लगा दिया है और में लगा दिये अगया जीसे हम बैड़े लगा बनाते हैं वह पर लगाते हैं मेरा तरीका है कि जैसे कोई मेच्वर इसकीन है या फिर कोई मेकप करनाँ तो मैं हल्की लगाती हूं वरना थोड़ी है वेवी लगाती हूं और मेंने फिंदी बिना दिए पेंदी मैंने अच्छा दिखने के लिए आप दिखो सकी आइसका पुरा मेकप देखो और कितनी जल्दी जल्दी मेंकप हो जाता है एकदम आसान ट्रिक से आप मेकप कर सकते हो बहुत ज्यादा कलर ढालना है कलर डालना थोड़ा डाक कर सकते हो आप मैं कभी ज्यादा भी हैवी भी कलर डाल के मेकप दिखा दूंगी देखो थैंक यू सोमच अगर आपको